तो हे गाइस, सुबह के बजे हुए हैं पौने आठ और यहाँ पर सबसे पहले मैं आ गई हूँ रूम में और आज मैं करूँगी अपने रूम की डीप क्लीनिंग। बच्चे वगैरह स्कूल चले गए हैं, हस्बैंड नहीं गए हैं अभी, वो रेडी हो रहे हैं, नहा रहे हैं। तो सबसे पहले मैंने ब्लैंकेट वगैरह को तह लगा दिया था, जैसे कि रेगुलर ही होता है, लेकिन आज कुछ अलग करूँगी। काफ़ी दिन हो गए थे डीप क्लीनिंग की हुई घर की, तो सोचा कि आज अपने रूम की तो कर लेती हूँ, कल एक रूम की करूँगी, फिर किचन की करूँगी, फिर छत के ऊपर भी जाना है, तो बहुत सारी साफ़ सफाई करना बाकी है। पूरे दिन काम में टाइम ही नहीं मिल पाता, लेकिन एक घंटा चलो एक्स्ट्रा लग जाएगा, लेकिन आज तो मैं करके ही रहूँगी, क्योंकि खाना वगैरह बनाना और जॉइंट फैमिली में बहुत सारे काम बीच बीच में निकल जाते हैं। तो सबसे पहले मैं पूरे रूम के जो भी वेब्स जाले थे वो उतार देती हूँ, क्योंकि आजकल मकड़ियाँ इतनी ज़्यादा आ रही हैं तो जाले काफ़ी ज़्यादा लग जाते हैं। और काफ़ी दिन हो गए थे, पंद्रह बीस दिन हो गए थे जाले उतारे हुए, तो थोड़ा बहुत जहाँ भी लगे हुए होंगे तो एक बार मैं सारे में घुमा देती हूँ। और जाले तो मैं पूरे घर के ही आज उतार दूँगी, जिस भी रूम में थोड़े बहुत लगे हुए होंगे। उसके बाद जो नॉर्मल क्लीनिंग तो रोज़ होती है, आज मैं थोड़ा सा मतलब जो खिड़की वगैरह हैं या दरवाजे वगैरह हैं उनको भी अच्छे से कॉटन के कपड़े, गीले कपड़े से पोंछूँगी, ब्रश की सहायता से साफ़ करूँगी, जैसे कि दीपावली पर करते हैं। क्योंकि मुझे थोड़ा सा डस्ट रहता है तो अजीब सा लगता है और ऐसा लगता है कि पता नहीं कितने दिन हो गए क्लीनिंग किए हुए, तो थोड़ा सा चेंज भी हो जाएगा। और रूम का लुक तो मैं बिल्कुल भी चेंज नहीं कर सकती, क्योंकि जो रूम का साइज़ है वो काफ़ी ज़्यादा छोटा है। एक साइड दीवान डला हुआ है, एक साइड चारपाई डली हुई है और एक बीच में वो टीवी ट्रॉली रखी हुई है। तो मतलब इसमें स्पेस बचती नहीं है कि इसका कुछ चेंजमेंट कर पाएँ। जो पहले डबल बेड था मतलब यहाँ पर नीचे, और जो मेरी अलमीरा और ड्रेसिंग था, तो उसमें हम थोड़ा बहुत चेंजमेंट कर लेते थे कि जो बेड का सिरहाना होता है उसको अलग थोड़ा बदल देते थे, तो थोड़ा चेंज हो जाता था, लुक अलग हो जाता था रूम का। लेकिन अभी कुछ भी चेंज नहीं करने वाली। बस सबसे पहले मैंने एक ब्रश ले लिया है और सारी जो भी मतलब कोलाज वगैरह रखे हुए थे, कुछ भी फ़ोटोज़ वगैरह रखी थी, तो सभी को मैंने उतार दिया था। और इसके बाद अच्छे से ब्रश की हेल्प से इसे पोंछ लेती हूँ, क्योंकि यहाँ पर भी छोटे-छोटे जाले से लग जाते हैं, तो इसको ब्रश की हेल्प से पोंछ लेती हूँ। उसके बाद एक कॉटन के कपड़े से पोंछूँगी और उसके बाद जितनी भी फ़ोटोज़ वगैरह थी तो ये रखे हुए थे, तो इन सभी को मैं इस कपड़े की हेल्प से ही पोंछ दूँगी। और जो कर्टेन्स वगैरह लगे होते हैं, तो ये जो रोड है इसके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा रस्ट आ जाता है, जो रेगुलरली हम साफ़ नहीं कर सकते, कभी डीप क्लीनिंग होती है तभी होता है ये सब। और कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें रखी हुई थी जो मेरी अलमीरा में थी, तो उन चीज़ों को भी मैं साइड में कर देती हूँ ताकि थोड़ा सा खाली खाली लगे।
तो आज मैंने सोच ही लिया था एक डेढ़ घंटा एक्स्ट्रा लग जाएगा, लेकिन इस चीज़ को करना ज़रूरी था। तो दोस्तों, आपके लिए मैं बहुत मेहनत करती हूँ वीडियो बनाने के लिए तो वीडियो को आप ज़रूर एक लाइक they दें। लाइक से पैसे वगैरह कुछ नहीं मिलते, लेकिन हमें मोटिवेशन मिलता है, अच्छी वीडियो लेकर आने का मन करता है और आगे और अच्छी वीडियो लेकर आएँ तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। कुछ लोग हैं जो वीडियो भी देखते हैं, लेकिन अभी तक उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है। जो लाल बटन दिखाई दे रहा है उसको ब्लैक कर दो, सब्सक्राइब हो जाएगा। और जो साइड में एक घंटी का आकार आता है उसको प्रेस करेंगे तो वो ब्लैक कलर की हो जाएगी। उससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाता है कि जब भी मैं कोई वीडियो डालती हूँ तो सबसे पहले आप तक पहुँच जाती है वो, उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाता है। तो बस ऊपर का साफ़ करने के बाद मैं सभी और जितनी भी हमारी अलमीरा बनी हुई हैं उनमें कोई भी हमने फर्नीचर नहीं करवा रखी अभी ऐसे ही बस कर्टेन्स लगे हुए हैं। और यहाँ पर हमने जो प्लास्टिक पेपर आते हैं वो वाले बिछा रखे हैं और या टेडी बियर रखा हुआ था, ये बच्चे लेकर उठा कर लेकर आ गई थी। ऊपर रूम में थी जितने भी टेडी बियर फ्लावर वगैरह हैं ज़्यादातर मैंने ऊपर ही रखे हुए हैं। मेरे को होम डेकोरेट करने का काफ़ी ज़्यादा शौक है, लेकिन क्या है बच्चों की वजह से मतलब चीज़ें नहीं रख पाते, बच्चे होते हैं इधर उधर फेंक देते हैं। इतनी सारी डोल वगैरह लेकर आई थी बेटी के लिए, सुंदर सुंदर सभी को उन्होंने तोड़ कर फेंक दिया है, जिसकी वजह से अभी मैं कोई भी बड़ा टेडी बियर नहीं लेकर आ रही। मैंने सोच रखा था बहुत ज़्यादा साढ़े छः सात फीट का एक टेडी बियर था जो दो हज़ार पता नहीं बाईस सौ रुपये में था, बहुत ही प्यारा था। बस वो इसी वजह से नहीं लेकर आई क्योंकि बच्चे नहीं मानते और बच्चे इसको इधर उधर लेकर घूमेंगे तो थोड़े से बड़े हो जाएंगे उसके बाद लेकर आऊँगी। अच्छे लगते हैं टेडी बियर वगैरह शोकेस वगैरह में, मतलब जब छोटे से लेकर बड़ा तक टेडी बियर मतलब मेरे को शौक़ है, कभी होगा तो ज़रूर मैं करूँगी। मेरे को काफ़ी ज़्यादा शौक़ है कि एक रूम पूरा डेकोर रहे जिसमें बहुत सारे टेडी बियर वगैरह हो, तो कभी मौका मिलेगा और कभी होगा तो करेंगे ज़रूर। तो उसके बाद मैं आ गई थी बच्चों वाली अलमारी पर और हस्बैंड के जहाँ पर कपड़े वगैरह रखे थे उनको साफ़ करने के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक साइड में इतने सारे प्रेस के लिए कपड़े हो रहे हैं और काफ़ी दिन हो गए थे शादी के बाद मैंने प्रेस की नहीं है और बस जिस दिन पहनती हूँ उन कपड़ों के कर लेती हूँ और पूरे कपड़ों को करने का टाइम भी नहीं है। और अभी क्या है बस हस्बैंड के सारे कपड़े मैं रख दूँगी क्योंकि उनके जो ऑफिस में है ड्रेस मतलब कोड स्टार्ट हो गया है तो वहाँ से उनको वो ही कपड़े पहन के जाने पड़ेंगे। अभी उनकी अलमीरा खाली हो जाएगी। बस घर के लिए वो ज़्यादा कर ट्राउज़र और वो रखते हैं, ट्रैक सूट वगैरह ही, दो या तीन हैं घर के कपड़े, ज़्यादा नहीं पहनते क्योंकि रात को लेट तक आते हैं, फिर रात को पहनना, फिर सुबह जल्दी चले जाते हैं। अभी सर्दियों में इतना काम वगैरह होता नहीं, उठते ही बस रेडी होना होता है तो इतना कुछ नहीं होता। सर्दियों में कपड़े थोड़े ही रखते हैं, ज़्यादा कुछ नहीं रखते। बस एक दो कोट होते हैं जो वहाँ पर पहन के जैकेट वगैरह पहन के जानी पड़ती है, वो ज़्यादा वैसे जीन्स वगैरह ज़्यादा होती हैं, लेकिन अभी ड्रेस कोड लग जाएगा तो सिर्फ तीन जोड़ी मिलेंगे उनको, तो बस वो रहेंगे, ज़्यादा का मतलब झंझट ख़त्म हो जाएगा। मेरे रहेंगे तो आप देख सकते हैं। वैसे मेरी अलमीरा ऊपर है तो ऊपर जाने के आलस्य कर जाती हूँ, प्रेस करती हूँ तब जाकर ऊपर रख के आती हूँ। और जिस दिन अभी काफ़ी सारे प्रेस के कपड़े रखे हुए हैं तो करने का मन अभी है भी नहीं, टाइम भी नहीं है, देखती हूँ कब करूँगी। बेटे के बिल्कुल मैंने अच्छे से लगा दिए हैं। बेटे के सर्दियों के कपड़े काफ़ी सारे हो जाते हैं, छोटे बच्चों के हो भी जाते हैं। बेटी के लिए मैंने अलग से बास्केट है जो बड़ी सी आपको दिखाई दे रही है पिंक कलर की, इसमें सारे कपड़े डले होते हैं। अदरवाइज काफ़ी ज़्यादा डस्ट हो जाए, छोटे बच्चों के कपड़े काफ़ी छोटे-छोटे होते हैं तो बहुत सारा मतलब बिखर जाता है। तो उधर का करने के बाद मैं आ गई थी सबसे ऊपर स्लैब जो बनी हुई थी और इसके ऊपर काफ़ी सारा डस्ट होता है। इसके ऊपर मैंने अपनी दो तीन जोड़ी मतलब बूट्स सैंडल वगैरह रखे हुए हैं डब्बों में पैक, जो अभी नए लेकर आए थे बच्चों के और मेरे, क्योंकि वो पैक रहेंगे तो ठीक रहेंगे, अदरवाइज़ काफ़ी सारा डस्ट आ जाता है और उसके रैक वगैरह के ऊपर रखते हैं तो मतलब रखे रखे ही ख़राब हो जाते हैं। तो इसी वजह से मैंने उसी के अंदर डब्बों के अंदर ही डाल कर रख दिया। और इस बार जो बच्चों के कपड़े भी लेकर आई थी तो उनको मैंने डब्बों के अंदर ही पैक करके रख दिया ताकि कपड़े नए रहें। क्या होता है कि आप चाहे कितने भी अच्छे कपड़े लेकर आए इधर उधर रख देते हैं ना, तब तक पैक नहीं करते तो वो कपड़े आधे तो पुराने वैसे ही हो जाते हैं। तो यहाँ पर मैं आ गई थी खिड़की को साफ़ करने के लिए और यहाँ मैं खिड़की को आज ब्रश से साफ़ कर रही हूँ क्योंकि इन शीशों के ऊपर काफ़ी सारा मतलब डस्ट आ जाता है और ब्रश से बिल्कुल इजीली साफ़ होता है और जल्दी भी साफ़ होता है। कपड़े से आप काफ़ी टाइम लग जाता है और अच्छे से साफ़ भी नहीं हो पाता। तो यहाँ पर बिल्कुल भी स्पेस नहीं है, चारपाई को थोड़ा सा मैंने मतलब साइड में किया है तब जाकर बैठी हूँ क्योंकि स्पेस बचता ही नहीं है, टेढ़ा करना पड़ता है तब जाके स्पेस होता है। तो ये भी हो चुकी थी और अब बस कर्टन्स को लगा देती हूँ। और उसके बाद जो बेड शीट थी और चारपाई पर जो चादर बिछी हुई थी दोनों को मैंने वॉश कर दिया। मशीन चली हुई थी तो साथ साथ ये भी वॉश हो जाते। आज जितने भी सोफ़े कवर वगैरह थे सारे वॉश कर दिए हैं क्योंकि जब क्लीनिंग होती है तो सभी चीज़ों को वॉश करे तभी लगता है हाँ कुछ नया किया है, कुछ चेंज किया है। तो मैंने दोनों चादर अलग से बिछा दी थी, नई तो नहीं बिछाई थी, रेगुलर में यूज होती है वही बस धुली हुई थी, इसी वजह से थोड़ा सा अलग हो गया था। और मुझे पिलो कवर मिले भी नहीं थे तो सूखेंगे तभी वही डालूँगी, वो वाले मिले नहीं, काफ़ी सारे थे पर पता नहीं इधर उधर हो रहे हैं। अब शादी के टाइम में जो कपड़े वगैरह निकालते हैं तो इधर उधर हो जाते हैं, जिसकी वजह से चादरों के नीचे दबे हुए हैं, पता नहीं मुझे कुछ भी नहीं मिला तो मैंने नहीं बिछाए हैं अभी। तो इस खिड़की को साफ़ करने के बाद मैं आ गई थी चारपाई की चादर को अच्छे से झड़का लेती हूँ। इसके ऊपर जो गद्दा बिछा हुआ था उसको भी अच्छे से झड़का देती हूँ क्योंकि बच्चे होते हैं, मिट्टी के पैर बैठते हैं और उससे भी धूल मिट्टी अंदर तक चली जाती है। तो मैं सभी चीज़ों को अच्छे से झड़काती हूँ और जो बेड का मतलब मैटर्स था उसको भी मैंने आज पूरे अच्छे से नीचे उतारा और उसके बाद बेड बेड को पूरे से पूछा क्योंकि उसके ऊपर काफ़ी डस्ट आ जाता है। आप कभी उतार के देखना मैटर्स के नीचे कितना सारा रेत आ जाता है। सोचते हैं कहाँ से आता है, क्या होता है कि बच्चे गाँव में, हमारे तो गाँव है वैसे भी पशुओं का काम है तो मतलब वैसे तो सारा पक्का है, फिर भी धूल मिट्टी कभी कभी बच्चे क्या होते हैं कितना भी साफ़ सफाई रखे बच्चे नंगे पैर घूमते हैं, मिट्टी बच्चों के पैर के चिपक के आती है और बच्चे सीधे आकर बेड के ऊपर बैठ जाते हैं, चारपाई के ऊपर बैठ जाते हैं। बार बार में हाथ पैर कोई नहीं धोता, कोई सौ में एक होगा मैं नहीं कहती, लेकिन हमारे यहाँ पर मतलब बच्चे नहीं धोते बिल्कुल भी, कहते हैं तब धोते हैं, बिना कहे बिल्कुल भी नहीं धोते और आकर चारपाई पर बैठ जाते हैं, बेड पर बैठ जाते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी सारा डस्ट उनके ऊपर ही आकर बैठ जाता है। हम लोग भी ऐसे ही होते हैं, वैसे तो नंगे पैर काफ़ी कम घूमते हैं, लेकिन फिर भी कभी कभार होता है कि विदाउट चप्पल <coughs> कमरे में या बाहर भी जाते हैं तो वो कहीं ना कहीं डस्ट आता ही है, थोड़ा बहुत तो डस्ट आता ही आता है, तो वो सारा इन्हीं के ऊपर जाता है। और आपने देखा होगा कभी मैटर्स को उठाकर देखना कितना सारा मिट्टी निकल जाती है, थोड़ी बहुत धूल मिट्टी आप देखेंगे तो मैंने इसको भी मतलब आज हटाकर उसको साफ़ कर दिया था, बिल्कुल क्लीन हो गया था। तो इसके ऊपर बुक्स वगैरह रखी हुई थी और मेरी कुछ ज्वेलरी थी जो कि कल मैं पहन के गई थी परसों वहाँ पर कीर्तन वगैरह करवाई थी चाची लोग के घर पर, तो मैंने वहाँ पर रखी हुई नहीं थी, तो मैं ऐसे ही डाल कर रख देती हूँ, तो मैंने बाहर ही रख दी थी और अभी मैंने साइड में की है, उनको जहाँ पर रखना होता है वहाँ पर रख देंगे। और इस मैटर्स को मैं साइड में करके दिखाती हूँ आपको, यहाँ पर भी कितना सारा धूल मिट्टी निकल जाता है। और इसको करने के बाद मैंने एक बार छिड़काया और पूरे बेड को पोंछने के बाद नई चादर इस पर लगा दी है, बेडशीट। और मेरी बेटी आज खूब रोई थी स्कूल जाने के लिए, उसने बैग वगैरह पैक कर लिया था, लेकिन आज भी बच्चे उसको स्कूल नहीं लेकर गई। रोज़ रेडी हो जाती है, पोनी वगैरह बनाने की बनवाती है स्कूल, जैसे ही उठती है बच्चे रेडी होते रहते हैं, तो वो उठते ही कहती है मुझे भी स्कूल जाना है, स्कूल जाना है। और आज तो वो इतना ज़िद कर रही थी, इतना रो रही थी, लेकिन क्या करें, मजबूर है। अभी उन बच्चों की भी छुट्टी पड़ने वाली है, काफ़ी वायरस फैल रहा है जिसकी वजह से वो दोबारा से वायरस आ रहा है जो कि काफ़ी घातक है, तो बच्चों को ऐसे हम स्कूल नहीं भेज सकते। और अभी उनको अभी जाने का बहुत ज़्यादा मतलब शौक भी चढ़ा हुआ है, मैम के पास जाना है मुझे, मैम के पास जाना है, इतना मतलब ज़िद कर रही थी। तो बस यहाँ पर मैं इस सारे को छड़का दिया था पूरे रूम को, और अब एक बार लगा लेती हूँ झाड़ू। और ये रूम मेरा क्लीन हो चुका था बिल्कुल, आज बिल्कुल ऐसा लग रहा था कुछ नया है। और आज मैंने वाइट बेडशीट बिछा दी है, कुछ अलग लग रही है, काफ़ी दिनों बाद वाइट बेडशीट को यूज किया है। ये बेडशीट वैसे काफ़ी पुरानी है, मेरी शादी के टाइम ली थी ये, पंद्रह बेडशीट ली थी। कलर बहुत प्यारे प्यारे थे इनके, लेकिन अभी ये कलर फेड हो गया है। ऑरेंज कलर था इसमें, जो फ्लावर थे ऑरेंज कलर के थे। आठ नौ साल हो गए इनको, और इसको बिछाते हुए तीन चार साल हो गए होंगे कम से कम। तो अभी भी दो बची हुई हैं, आठ थी, आठ में दो अभी भी बची हुई, छः यूज हुई हैं। तो आठ साल में छः चद्दर हमें बिल्कुल, और हर दूसरे मतलब वीक में दो बार एक बार तो वो हो जाती है, जिसकी वजह से भी कॉटन की चादरें आप सभी को पता है अपने आप ही गलना स्टार्ट हो जाती है, फटने लग जाती हैं।
तो यहाँ पर मैंने झाड़ू तो निकाल दिया, फटाफट से लगा लेते हैं पोछा। और अभी भी मैं बार बार मैं ऊपर देख रही थी कहीं जाला कुछ डस्ट है तो नहीं, तो बार बार में मतलब जब भी मुझे दिखता है एक बार और झाड़ू लगा देती हूँ। तो मैं बार बार मैं दरवाजे को इधर उधर कर रही थी, देख रही थी कहीं एक दो जाले तो नहीं रह गई, तो मैं झाड़ू को एक बार दोबारा से घुमा दिया था। और उसके बाद ऊपर देख रही थी जो गुलंबर बने होते हैं उनके ऊपर। तो बस ये हो गया मेरा रूम क्लीन और अब इसमें लगा लेती हूँ फटाफट से पोछा। तो यहाँ पर मैं आ गई थी पोछा लगाने के लिए और आज मैं लगा रही हूँ हाथ से ही पोछा क्योंकि काफ़ी दिन हो गए थे। वाइपर से क्या होता है, जो चारपाई हैं इनके जो पाए बने होते हैं ये इनको उठाकर वाइपर से पोछा नहीं लगाया जाता, तो इनको उठा उठाकर या बिल्कुल जहाँ भी कोने में रह जाता है वाइपर से लग तो नीचे तक जाता है, बेड के नीचे चारपाई के नीचे आराम से, लेकिन जो ये कोने वगैरह होते हैं उनमें आराम से नहीं जा पाता वाइपर, तो आज मैं हाथ से लगा देती हूँ। तो हो गया पोछा और आज का वीडियो इतना ही। कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो थोड़ा सा पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you for watching our video.